बिहार विधानसभा चुनाव में उपेंद्र कुशवाहा की राष्ट्रीय लोक समता पार्टी से गठबंधन कर बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष Mayavati ने UP के भी समीकरण दुरुस्त करने की कोशिश शुरू कर दी है। उनकी कोशिश है कि इस गठबंधन से न सिर्फ बिहार बल्कि उत्तरप्रदेश में भी फायदा लिया जाए। दरअसल कुशवाहा और मौर्य समाज कभी बहुजन समाज पार्टी का कोर वोटर हुआ करता था। उसका सियासी उत्थान बहुजन समाज पार्टी से जुड़ने के बाद शुरू हुआ, लेकिन बाद में ये वोट बैंक दूसरे दलों में शिफ्ट हो गया, जिससे बहुजन समाज पार्टी को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। Mayavati ने बहुत दूरदर्शिता से बिहार में उपेंद्र कुशवाहा से गठबंधन करके उन्हें सीएम फेस घोषित किया है। इसका फायदा बिहार में तो मिलेगा ही, UP में भी होगा। UP में कुशवाहा और मौर्य समाज के लोग इससे खुश होंगे। UP में कभी कुशवाहा मौर्य समाज का सबसे ज्यादा झुकाव बहुजन समाज पार्टी की ओर हुआ करता था। Mayavati कैबिनेट में बाबू सिंह कुशवाहा और स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे नेता हुआ करते थे। इस समाज को सबसे ज्यादा टिकट बहुजन समाज पार्टी देती थी और सरकार में भागीदारी भी अच्छी होती थी। लेकिन 2012 में एनआरएचएम घोटाले में फंसने के बाद Mayavati ने बाबू सिंह कुशवाहा को पार्टी से निकाल दिया। साल 2016 में विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष स्वामी प्रसाद मौर्य ने खुद ही बहुजन समाज पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। इसके बाद बहुजन समाज पार्टी से इस समाज की नाराजगी बढ़ गई। इसी बीच बीजेपी ने बड़ा दाव चलते हुए 2016 में मौर्य कुशवाहा वोट बैंक को हासिल करने के लिए केशव प्रसाद मौर्य को प्रदेश अध्यक्ष बनाकर समाज को अपने पाले में कर लिया। केशव प्रसाद मौर्य का कद बड़ा करने के बाद इस समाज को लगा कि केशव ही सीएम बनेंगे, इसलिए इसका ज्यादातर वोट बहुजन समाज पार्टी से शिफ्ट होकर भारतीय जनता पार्टी में चला गया। लेकिन केशव प्रसाद मौर्य सीएम नहीं बने, उन्हें डिप्टी सीएम का पद दिया गया और अब कहा जा रहा है कि उनकी कोई सुनवाई भी नहीं है। ऐसे में बिहार के गठबंधन का UP के चुनाव में प्रभाव पड़ेगा। उपेंद्र कुशवाहा मौर्य कुशवाहा समाज के बड़े नेता हैं, उनके जरिए UP का नाराज कुशवाहा वोटर बहुजन समाज पार्टी की तरफ आ सकता है। इसलिए Mayavati का बिहार में आरएलएसपी से गठबंधन करने का दांव उनके पुराने वोटरों को रिझाने की कोशिश बताया जा रहा है।